हे गाइस, कैसे आप सब? मैं हूं निखिल और आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। तो मुझे रिसेंटली काफ़ी सारे मैसेजेस और डीएम्स आए कि यार color grading पर भी एक ट्यूटोरियल लेके आओ, तो मैंने सोचा क्यों नहीं, बिल्कुल लेके आएंगे। अब आप किसी भी इमेज को ना हज़ारों तरीकों से कलर ग्रेड कर सकते हो और उसका मूड सेट कर सकते हो, बट मेरा जो पर्सनल फेवरेट है वो है ऑरेंज और ब्लैक का एक मूडी कलर टोन। अगर आप इंस्टाग्राम पे सर्च करोगे ना तो आपको ऐसे कई सारे फोटोग्राफर्स, आर्टिस्ट और फिल्म मेकर्स मिल जाएंगे जो इसी तरीके का एक ब्लैक कलर टोन प्रेफर करते हैं अपने इमेजेस में, और दिखने में ना ये टोन बहुत ही सेक्सी लगता है। तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम ऐसा ब्लैक एंड ऑरेंज थीम का कलर टोन photoshop में क्रिएट कर सकते हैं, और हम लोग ये भी देखेंगे कि कैसे हम इसका एक प्रीसेट बना ले ताकि जब फ्यूचर में हम इसको अप्लाई करना चाहें किसी भी इमेज के ऊपर तो बस कुछ क्लिक्स में ही ये क्रिएट हो जाए, पूरा हमें प्रोसेस जीरो से ना करना पड़े। बट शुरू करने से पहले यार इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पे प्रेस कर दो ताकि आपको हमेशा नोटिफिकेशन मिले जब कभी भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ। तो अब चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पर है हम लोग photoshop के अंदर और मैंने यहाँ पर ये इमेज लिया हुआ है। इमेजेस आप अनस्प्लैश या पिक्सल्स डॉट कॉम पर से फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। मैंने एक पूरा डेडिकेटेड वीडियो बनाया है from where you can download free stock images. मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो इमेज को सिलेक्ट करेंगे, जाएंगे फिल्टर और कैमरा रॉ फिल्टर में। बहुत सारी चीज़ें हमें चेंज करनी है, बट इन सभी चीज़ों का हम एक प्रीसेट बना लेंगे ताकि हमें ये पूरा इफेक्ट ज़ीरो से बार बार बनाना ना पड़े। तो मैं आपको वो भी एक्सप्लेन करूँगा। तो सबसे पहले जाएंगे बेसिक सेक्शन में और जो टेम्परेचर है उसे मैं हल्का सा बढ़ा दूंगा, ठीक है, सही है। और टिंट की अमाउंट भी मैं हल्की सी बढ़ा दूंगा। तो मेजेंटा और वार्म येलो मुझे सही लगता है काफ़ी। फिर हम बढ़ाएंगे कॉन्ट्रास्ट। सो कॉन्ट्रास्ट को काफ़ी ज़्यादा मुझे हाई रखना है इसमें, और जो शेडोज़ है उससे मैं काफ़ी नीचे लेके आ जाऊंगा, you know, ताकि जो डिटेल्स है, जो शेडो की डिटेल्स है वो कम से कम रहे। ब्लैक्स को भी मैं नीचे लेके आ जाऊंगा। क्लैरिटी को थोड़ा सा बढ़ाएंगे ताकि एकदम सॉफ्ट ना दिखे हमारा जो इमेज है, तो अराउंड ट्वेंटी के आसपास सही रहेगा। और जो वाइब्रेंस है कलर का वो भी हम बढ़ा देंगे, सही है। तो ये थे जो चेंजेस हमें बेसिक सेक्शन में करने हैं। फिर हम जाएंगे कर्व्स में और मेक श्योर करना है कि आप click to edit point curve पे क्लिक करें, ठीक है। यहाँ पर एक पॉइंट बनाएंगे और जो ब्लैक्स है हमारे उसको मैं थोड़ा सा फेडेड कर दूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हो पहले हमारे जो ब्लैक्स है वो कैसे काफ़ी डार्क है, तो हल्का सा हम फेडेड कर देंगे इसको, इतना सही लग रहा है मुझे।
फिर जाएंगे डिटेल्स में और शार्पनिंग करके थोड़ा सा इसे शार्प बना देंगे इस इमेज को, ठीक है। फिर हम जाएंगे कलर मिक्सर में और जाएंगे यू में, जो रेड्स है उसको हम बढ़ा देंगे अराउंड फिफ्टी के आसपास सही रहेगा, थोड़ा सा ऑरेंज टोन में जाएंगे और जो येलो है उसे हम पूरी तरीके से निकाल देंगे, ठीक है। फिर हम जाएंगे सैचुरेशन में और ऑरेंज को काफ़ी कम कर लेंगे अराउंड माइनस ट्वेंटी फाइव या थर्टी के अराउंड, और बाकी सभी कलर्स को मैं माइनस हंड्रेड कर दूंगा ताकि हमें सिर्फ और सिर्फ ऑरेंज और रेड का जो टोन है वो मिले। तो आप देख सकते हो यहाँ पर किस तरीके से सिर्फ ब्लैक और ब्राउन का टोन हमें मिल रहा है और जो कि हमें चाहिए भी इस पर्टिकुलर मूड के लिए। फिर अब जाएंगे लूमिनेंस में और सभी वैल्यू को हम लोग दस से बढ़ा देंगे, ठीक है। फिर इसे बंद कर देंगे, जाएंगे color grading के अंदर और हमें सिर्फ और सिर्फ हाइलाइट्स में चेंजेस करने हैं। ह्यू को हम लोग बढ़ा देंगे अराउंड येलो और ऑरेंज के बीच में कुछ ऐसे, और सैचुरेशन को मैं थोड़ा सा बढ़ा दूंगा, काफ़ी हल्का सा। फिर इसे क्लोज कर देते हैं, जाएंगे ऑप्टिक्स में और हल्की सी हम लोग विनिएटिंग ऐड करेंगे। तो विनिएट को मैं सेट कर दूंगा अराउंड माइनस फिफ्टी सिक्सटी के अराउंड। और फिर फाइनली हम लोग जाएंगे कैलिब्रेशन के अंदर और जो ग्रीन प्राइमरी कलर है उसके ह्यू को मैं सेट कर दूंगा पूरी तरीके से हंड्रेड पर। चाहो तो हम सैचुरेशन थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं, बट आई थिंक माइनस टेन सही रहेगा। तो कलर और स्किन टोन भी काफ़ी सही लग रहे हैं। तो फाइनली हमने सारे एडजस्टमेंट कर लिए हैं। तो चलिए अब जाके इसका एक प्रीसेट बना लेते हैं। तो मैं सिंपली इन तीन डॉट्स पे क्लिक करूँगा और क्लिक करूँगा क्रिएट प्रीसेट पर, ठीक है। फिर मैं इस प्रीसेट को जो भी नाम देना चाहूँ वो दे सकता हूँ। तो मैंने ऑलरेडी एक प्रीसेट बना के रखा हुआ है, बट इसे मैं नाम दे देता हूँ ट्यूट फॉर ट्यूटोरियल। हिट करेंगे ओके और ओके। तो जैसा कि आप देख सकते हो बिफोर एंड आफ्टर ज़मीन आसमान का फ़र्क है, बहुत ही अमेजिंग दिख रहा है। और चलिए इसी इफेक्ट को किसी और इमेज पर ट्राई करते हैं। तो मैं इस इमेज को सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा और अब और अब अगर हमें वही सेम प्रीसेट ऐड करना है तो बहुत ही सिंपल है, सिलेक्ट करना है इमेज को, जाना है फिल्टर में, कैमरा रॉ फिल्टर में, और यहाँ पर इस आइकन पे क्लिक करके जो हमने प्रीसेट बनाया था ट्यूट, उसे हम ऐड कर देंगे और ओके एंड बूम, वो प्रीसेट हमने ऐड कर दिया है। So that is a wrap guys. I hope आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा यार तो लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पे क्लिक ज़रूर करना। आप चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, डोप डॉट मोशंस और Nikhil Pawar पे मैंने लिंक्स जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.